छात्रों, आज का video है oxford junior english translation से और exercise है 34। और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कहा जा रहा है ट्रांसलेट इनटू english, अर्थात अंग्रेजी में बात करें। और सेंटेंस है, क्या यह मक्खन है, क्या वह हाथी है, क्या वे हाथी है, क्या यह नदी है। तो इसे हम कैसे बनाएं, ये जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो इसे आप बनाइएगा, पहले क्या है ना, तो इसे आप बनाइएगा, पहले जो डालिएगा इज और आर, पहले डालिएगा इज या फिर आर, पहले डालिएगा तभी जाके क्या होगा। और इसके बाद आप डालिएगा दिस या फिर दैट या फिर दीज या फिर दोज, दोज। और इसके बाद आप प्रयोग कीजिएगा अ और एन, अ और एन। और इसके बाद आपको प्रयोग करना है नाउन का, ठीक है। इसके बाद आपको प्रयोग करना है नाउन। याद रहे आपको इज का प्रयोग दैट और दिस के साथ कीजिएगा और आर का प्रयोग दीज और दोज के साथ कीजिएगा, ठीक है। और अ और एन का प्रयोग आप जानते हैं, जब नाउन का शुरुआत पहला लेटर वॉवेल से हो तो एन का प्रयोग करना है, यदि कॉन्सोनेंट से हो तो अ का प्रयोग करना है। और याद रहे यदि शुरुआत कॉन्सोनेंट से हो लेकिन उच्चारण यदि उसका वॉवेल से हो तो फिर भी हमें एन का प्रयोग करना होगा। देखिए पहला क्या है, क्या यह मक्खन है, तो इसे आप बनाइएगा, पहले लिखा इज, पहले क्या लिखेगा इज, और यहाँ पे दिस का प्रयोग करना है, यह है इज दिस। और ये मक्खन जो है अनकाउंटेबल नाउन है, इसमें अ और एन का प्रयोग नहीं होगा। Is this butter, is this butter, क्या यह मक्खन है। याद रहे आपको अनकाउंटेबल नाउन में अ और एन का प्रयोग नहीं करना है। क्या वह हाथी है, क्या वह हाथी है, वह है तो वह के साथ भी हमको इज का ही प्रयोग करना है, ठीक है। इज, इज दैट और हाथी, देखिए काउंटेबल नाउन है तो अ और एन का प्रयोग करना है। तो हाथी जो है ई से शुरू होगा, अर्थात वॉवेल से एन लगेगा। Is that an elephant, is that an elephant, क्या वह हाथी है, क्या वे हाथी है, तो वे है यानी प्लूरल है तो आर का प्रयोग करना है, आर, आर दोज, दोज, और इसमें अ और एन का प्रयोग नहीं करना है। आर दोज एलिफेंट्स। क्या यह नदी है, क्या यह नदी है, लिखिए is, is this a river, क्या यह नदी है, क्या ये नदियां है, आर पहले डालिए, आर दीज रिवर्स, क्या ये नदियां है। क्या वह पहाड़ था, देखिए था आ गया है तो था में क्या करना है आपको, सिंगुलर में जहां हम लोग इज का प्रयोग करते हैं वहां वाज प्रयोग करना है, और जहां आर प्रयोग करते हैं वहां वेयर प्रयोग करना है, बस यही है। क्या वह पहाड़ था, लिखिए था है सिंगुलर है तो यहाँ पे लिखिए was, was that a mountain, Was that a mountain? क्या वे पहाड़ थे? वेयर लिखे पहले, were, were those mountains, were those mountains. क्या यह कलम अच्छी है? क्या यह कलम अच्छी है? लिखिए पहले इज, इज, इज और इसके बाद दिस का प्रयोग कीजिए। इज दिस पेन अच्छी यानी good, is this pen good? क्या यह कलम अच्छी है? इज दिस पेन गुड? क्या ये कलमें अच्छी है? आर लिखिए, are, are these pens, pens good? क्या ये कलमें अच्छी है? क्या वह लड़का धूर्त है? लिखिए इज पहले लिखिए, is that boy, is that boy cunning, is that boy cunning? क्या वे लड़के धूर्त है? लिखिए पहले are, are those, those boys लिखिए plural, boys cunning, are those boys cunning? क्या वह आदमी एक अभियंता है? तो सिंगुलर है, इज लिखिए, is, is that, is that man an engineer, engineer E से शुरू हुआ है वॉवेल से, इसलिए एन। क्या वे आदमी अभियंता है? तो आर पहले लिखिए, आर, आर दोज मैन से हो जाएगा men, plural, men engineers, question sign दीजिए, इंजीनियर। क्या यह लड़का एक नौकर था? फिर था आ गया है, क्या यह लड़का एक नौकर था? तो पहले वाज लिखिए, वाज, वाज और यह लड़का this boy, was this boy नौकर, एक नौकर है, ठीक है, a servant, a servant, was this boy a servant? क्या यह लड़का एक नौकर था? एक लिखा रहे या ना रहे, अगर काउंटेबल नाउन है तो अ और एन का प्रयोग करना है। क्या ये लड़के नौकर थे? तो पहले वेयर लिखिए, वेयर, वेयर और यहाँ ये है तो दीज लिखिए, प्लूरल, वेयर दीज बॉयज और सर्वेंट्स लिखिए, सर्वेंट्स। क्या वह लड़की नर्तकी थी? नर्तकी यानी डांसर, तो थी है तो वाज लिखिए पहले, वाज दैट, वह है, that girl, girl a dancer, a dancer. क्या वे लड़कियां नर्तकियां थी? तो लिखिए were those girls, girls dancers, dancers. क्या वह स्कूल अच्छा था? क्या वह स्कूल अच्छा था? देखिए तो पहले वाज लिखिए, was, was that, was that school, school good, was that school good. क्या वह स्कूल अच्छा था? क्या वे स्कूल अच्छे थे? तो वेयर पहले लिखिए, प्लूरल है, were those schools, plural schools good. क्या वे स्कूल अच्छे थे? क्या वह आदमी एक बहुत अच्छा नेता था? देखिए सिंगुलर है और था है, तो लिखिए was, was that man, that T H A T, that man a very good, very good, बहुत अच्छे, वेरी गुड लीडर। क्या वे नेता लोग शिक्षक थे? क्या वे नेता लोग, तो प्लूरल है तो वेयर लिखिए, वेयर, वेयर दोज नेता लोग यानी leaders, were those leaders, leaders शिक्षक यानी teachers, were those leaders teachers. क्या वे नेता लोग शिक्षक थे? Were those leaders teachers.